हम लोग ने आपको पहला वीडियो अपना भेज दिया था एक्साइज 1.1 का अब हम आपको एक्साइज 1.2 पढ़ा रहे हैं तो मैं जैसे आपको वैसे तो मैं कोचिंग में पिसले 20 साल से पढ़ा रहा हूं ठीक है और मेरे बच्चे ने स्कूल में टॉप कर रहा है का 100 में हमारे कोचिंग के बच्चे लेकर आ रखें एक्साइज 1.2 एक्स प्रेस इक नंबर अजय होता है यंदे करता है ती नहीं करता है ठीक है और 4 करता है यह नहीं करता है, 4 312, 204 भी इसे करता है, पर 4 प्राइम नहीं है, तो हम इसका प्राइम फेक्टर निकाल रहे है, 2 into 70, 2 into 70, 5 into 35, 7 बैसे 7, इसके प्राइम फेक्टर होगा, प्राइम फेक्टर आगा है, 140, 2 के पावर 2, क्योंकि 2, 2 है, ठीक है एक 5 एक 7 यह होगा हमारा 140 का यह सिंपल है सारे बच्चे को आता हुआ लेकिन हम लोग क्योंकि सारे की कुश्चिन कर रहे हैं तो आपको सारे कुश्चिन समझाना चाहरा हूँ यह सारे जो नंबर होने चाहिए यह क्या नंबर आने चाहिए प्राइम ऐसा नहीं न चाहिए आपने कोई पर बड़ा नंबर लिख दिया 15 होने को तो 15 से भी डिवाइड हो जाएगा पर 15 नहीं लिखना है क्योंकि 15 प्राइम नहीं है 5 005 5 1001 पर यह 17 से कराा मने आपको 11 से किया फिर हम LCM and HCF of the following pairs of integer and verify that LCM into HCF is equal to product of two number अब first question है 26 and 91 इसका LCM और HCF निकालना है और प्रूव करना है कि LCM into HCF is equal to product of two number LCM into HCF is equal to product of two number ये class छोटी class में ही पढ़ाई जाती है 6, 7 में भी पढ़ा होगा आप लो नहीं है 26 and 91 जैको 26 का फेक्टर निकाला two 13 जै 13 जै 91 का निकाला seven into 13 13 जै 13 जै 26 का जब फेक्टर निकाला मैं इसको लेका two into 13 91 का लेका seven into 13 ज्योंकि 13 इधर भी है 13 इधर भी है तो उसका HCF होगा 13 जो आज मैं आपको LCM सिखा रहा हूँ मेरी बात को ध्यान से सुनना LCM निकालने का तरीका क्या है जब आपने इस सब का फेक्टर निकाल लिया तो आपको देखना है कि कौन-कौन से नंबर इसके प्राइम है और उनका maximum power कितना है देखो टू एक ही है इसमें two का power one seven भी एक है और ठर्टीन दे नीचे भी है लेकिन 13 का अगर आप पावर देखिंगे तो one है तो LCM के आएगा two into seven into 13 कितना आगया one hundred and eighty-two आगे मैं और भी कुश्यन कर रहा हूँ मा तब आपको ढंग से और इच्छी के समझाएगा अब हमने लिखा verification verification के लिए हमने लिखा LCM into HCF is equal to product of two number LCM कितना निकर निकर रका one eighty two HCF कितना निकर रका 13 HCF से बोलते है जो दोनों में common होता है तो product of number क्योंकि number कितने दो है 26 और 91 हमने दोनों को multiply करा कितना आगया two three six six to left hand side right hand side के equal हो गया देखो LCM into HCF product of two number तभी होता है जब यह number 2 होंगे अगर यह 3 होंगे तो यह वाला formula नहीं लगेगा next वाला find the LCM in HCF of the following and verify देखो 510 लिखा है हमने इसके factor निकाले सब देखो factor निकालने class 10th के बच्चो factor निकालना आपको आते ही होगा इसमन ज्यादा time based करूँगा वीडि 46 223 23 23 23 510 10 लिखा इसके हमने factor निकाले 235 17 22 23 क्या नोजरा रहा एक टू एक फाइक 17 सबके पावर 11 है नीचे वाले में 2 के पावर 2 है और यह 23 अब जहां से समझना HCF देखो उपर 2 का पावर 1 है नीचे 2 का पावर 2 है तो एक 2 दोनों में common है तो HCF कितना होगी है 2 2 का पाव पावर देखो नंबर अलग अलग इसमें 2 है 3 है 5 है 17 है और 23 है तो 2 का maximum power कितना है 2 3 का maximum power कितना है 1 5 का maximum power 1 17 में maximum power 1 23 का maximum power 1 फिर हम लोगों ने इनको क्या कर दिया multiply कर दिया और क्या निकाल दिया हमने इसका LCM निकाल दिया अब आपको verify करना है LCM into HCF is equal to देखो यह LCM है 23 460 HCF कितना है 2 क्योंकि दोनों में 2 क्या है common है तो यह हमारा क्या आगया answer आगया LCM into HCF 46920 फिर product निकालने के लिए क्या करेंगे हम लोग 510 को 92 से multiply करेंगे दुबारा answer यह ही आएगा और यह verify भी हो जाएगा अब हमारा third bar 336 and 54 336 का मैंने दुबारा यह factor निकाल दिया यह आर यह आप आप कर लोगे इसमें factor निकालने में कोई बड़ा काम नहीं 54 का भी factor निकाल दिया यह समझे ना यह थोड़ा सा मुस्किल है 336 में 2 का पावर 4, 3 का पावर 1, 7 का पावर 1, 54 में 2 का पावर 1, 3 का पावर देखो, 3 का पावर कितम है 3 है, LCM निकालने के लिए देखते हैं इसमें power किसका ज्यादा है, 2 का पावर उपर वाला ज्यादा है, नीचे वाला कमें तो उपर वाला ज्यादा वाला लिखेंगे, 2 का पावर 4, 3 का पावर 3 ज्यादा है, इसलिए नीचे यह वाला लिखेंगे, 7 का पावर 1, हमने इन तीनों को मिल्टिप्लाए करा, 16, 27, 7 आगे हमारा LCM, 3024, HCF क्या आएगा हमारा 6, क्यों आएगा HCF 6, देखो, 2 का पावर 4, 2 का पावर 1, 1, 2 common, 3 का पावर 3, 3 का पावर 1, 1, 3 common, HCF हो गया, 2, 3, 6, दुबारा फिर हमने लिखा, LCM और HCF को मिल्टिप्लाए करा, product of number लिखा, यह दोनों answer के आगे है, same, हमारा यह verify हो गया, now question number 3, find the HCF and LCM of the following integer by applying the prime factorization method, same, 12, 15, 12, 12, 12 का factor 2 into 2 into 3, 15 का 3 into 5, 21 का 3 into 7, यह 3 number है, ध्यान से देखिए, 2 के 2, 3 का 1, 3 का 1, 3 का 1, 5 क 3 का 1, 3 का 1, 7 का 1, HCM निकालने के लिखा, मैंने maximum power, maximum power 2 की 2 है, 3 की एक है, 5 की एक है, तो हम लोगों ने इनको multiply करा, answer निकाल दिया, हमने 4, 20, HCF क्या है, जो 3 का common है, 3 का power 1, 3 का power 1, HCF क्या हो गया, 3, अब 17, 23, 29, 17, 23, 29, तीनों के तीनों प्राइम नमबर है, जब तीनों में होते हैं, जब तीनों में कोई भी factor common नहीं होता है, तो HCF क्या माना जाता है, 1 माना जाता है, HCF क्या होगा, इसका 1 हो गया, HCM क्या आएगा, जब तीनों ही number prime है, तो तीनों को multiply कर देंगे, तो LCM में निकल जाएगा, अब next वाला देखिए, 8, 9 and 25, 8, 9 and 25, 8 का हमने factor निकाल होना, तो इसलिए, HCF कितना होगा, 1, और LCM निकालने के लिए, maximum power, 2 का maximum power, 3, 3 का maximum power, 2, 5 का maximum power, कितना है, 2, हमने इसको क्या करा, multiply करा, 8 into 9 into 25 करा, LCM कितना होगा, हमारा, 1800, तो हमारे question number 3 भी क्या होगया, complete होगया, now I'll be doing question number 4, now question number 4 में, if HCF of 306 and 657 is 9, find the LCM of this and this, 306 and 657, simple formula, LCM into HCF is equal to product of 2 number, LCM को किसे multiply करो, HCF से multiply करो, तो product of 2 number के बराबर होगा, हमें HCF पता है, और वो दो number भी पता है, LCM क्या होगा, 9 नीचे चला जाएगा, divide करेंगे, इसको हम लोग इससे काटेंगे, तो LCM क्या आ जाएगा, 34 into 657, यह हमारा क्या आगे, LCM, आप question number 5 समझा रहा हूँ मैं आपको, check whether 6 to the power N can end with the digit 0, for any natural number, N और N बिलांग्स to natural, देको जहां से सुनो, यह कह रहे हैं, क्या किसी number के अंत में, अगर उसका power 6 to the power N है, क्या उसके आखरी में, अगर मालो N की value 1 लगाओ, 2 लगाओ, 3 लगाओ, जो भी लगाना चाहो, आप सब लगाओ, तो इस N को खेल क्या है, खेल इस 6 में, 6 का क्या निकालेंगे, factor, 6 के factor में क्या आ रहा है, 2 और 3 आ रहा है, 2 और 3 आ रहा है, 5 नहीं आ रहा है, किसी भी number के end में 0 आने के लिए, यह number आपको 6 लिख रहा है, उसके अंदर 2 और 5 होने जरूरी है, अगर 6 के factor निकालते हो, तो 2 और 3 आ रहे, परंतु 5 नहीं आ रहा है, जिस number के factor में 2 और 5 नहीं होंगे, उसके end में 0 नहीं आएंगे, तो मैंने लिख रहा है, number to be end with the digit 0, must be in the form of 2 to the power m and 5 to the power end, और यह लिख रहा 6th end is having only factor of 2 and not of 5, इसलिए it will not end with the digit 0, तो यह question number 5 मैंने आपको समझा दिया, यह बहुत important है, जला ध्यान रखिएगा, question number 6, explain why 7 into 11 into 13 plus 13, और यह 7 into 6 into 5 into 4 into 3 into 2 into 1 plus 5, यह composite number क्यों है, तो सबसे बहले हम आपको समझाते है, composite number किसे कहते है, composite number उसे कहते है, इसके 2 और 2 से जादा factor ह होते हैं, जो number, प्राइम number नहीं होता है, उसको हम लोग क्या बहुते है, composite number हम उसे कहते है, अब यहां लिकरेगा, 7 into 11 into 13 plus 13, दोनों में क्या common है, 13 common है, 13 बहार आगिया, 77 plus 178, अब हमने 17 के factor निकाले, 13 into 2 into 3, तो क्या नजरा रहा, दो से ज्यादा factor है, इसलिए number क्या है, composite ह है, यहां पर भी ध्यान से देखिए, यह भी 5 है, और यह भी 5 है, यहां भी 5 है, 55 दोनों में common, अगर बागी को multiply करोगे, 1008, ठीके, अब यहां देखो, 55 common ले लिए, आप अन भार आ गया, 1008 into 1, यह 5 into 1009, दो से ज्यादा factor होगे, दो से ज्यादा क्यों है, क्योंकि 1 भी है, तो आप comment करियेगा, मुझे बताइएगा, हमारा वीडियो कैसा है, अगर आपको कुछ भी doubt-out हो रहा है, तो आप हमको बताते रहिए, जैसे जैसे हम पढ़ाते जाएंगे, वैसे confidence आते जाएगा, there is a circular path around a sports field, Sonia take 18 minutes to drive one round of the field, which, while Ravi take 12 minutes for the same, suppose they both start at the same point and at the same direction, after how many minutes will they meet again at the starting point, ध्यान से मेरी बात को समझेए, एक 18 minutes लगाता है, एक 12 minutes लगाता है, ठीके, तो इनकी मुलाकात कब होगी, इनकी मुलाकात कब होगी, तो ध्यान से, जो हमें छोटे class में पढ़ाया था, एक 12 का table, एक 18 का table, दोनों घर से साथ-साथ निकलते हैं, एक 12 का table और एक 18 का table, घ तोनों में हो, जेखो, 36 12 में भी आ रहा और 18 में भी आ रहा, और 36 सबसे पहला वाला, सबसे लीस्ट है, सबसे छोटा वाला है, तो इसका answer क्या होगा, after 36 minutes, understood or not? अब मैं आपको इक questions और भेज रहा हूं, ठीके, जैसे मैंने आपको exercise 1.1 complete करी थी, तो कुछ questions हमने आपको दि कोचिंग को जॉइन करें, यह हम आपके problems उसमें लेते रहेंगे, यह questions मैंने आपको, पुरे इसमें आपको भीज रहा हूं, जड़ा जाएंग से चेक करते रहें, कुछ भी doubt आता है, आप हमसे cancel कर सकते हैं, यह हमारे questions है.